आज का हमारा विषय है गणित यानी Mathematics. यह संख्याओं, आकारों, संरचनाओं और उनके आपसी संबंधों का अध्ययन है। यह एक तार्किक और व्यवस्थित विज्ञान है जो वास्तविक जीवन की समस्याओं को हल करने के लिए संख्याओं और सूत्रों का उपयोग करता है। गणित के कई महत्वपूर्ण क्षेत्र हैं। पहला, अंकगणित, एरिथमेटिक। यह गणित की सबसे पुरानी और मूलभूत शाखा है जो संख्याओं और उनके मूल संक्रियाओं, जोड़, घटाव, गुणा, भाग का अध्ययन करती है। ज्यामिति, जियोमेट्री। यह आकार, आकारों के गुण और उनके आपसी संबंधों का अध्ययन करती है। उदाहरण, त्रिभुज, वृत्त, वर्ग आदि। बीजगणित, एल्जेब्रा। यह संख्याओं और प्रतीकों के माध्यम से समीकरणों और उनके हल का अध्ययन करती है। इसमें चरों, वेरिएबल्स और स्थिरांकों, कॉन्स्टेंट्स का उपयोग किया जाता है। त्रिकोणमिति, ट्रिगोनोमेट्री। यह त्रिभुजों और उनके कोणों के गुणों का अध्ययन करती है। इसका उपयोग खगोलशास्त्र, भौतिकी और इंजीनियरिंग में किया जाता है। कैलकुलस। यह दर परिवर्तन, रेट ऑफ चेंज और समाकलन, इंटीग्रेशन का अध्ययन करती है। यह दो प्रमुख शाखाओं में विभाजित है, अवकलन गणित, डिफरेंशियल कैलकुलस और समाकलन गणित, इंटीग्रल कैलकुलस। सांख्यिकी, स्टेटिस्टिक्स। यह डेटा का संग्रह, विश्लेषण, व्याख्या और प्रस्तुति का अध्ययन करती है। संभाव्यता, प्रोबेबिलिटी। यह घटनाओं की संभावना, लाइकलीहुड का अध्ययन करती है। गणितीय तर्कशास्त्र, मैथमेटिकल लॉजिक। यह तार्किक तर्क और गणितीय प्रमाणों का अध्ययन करती है। गणित का उपयोग विज्ञान, इंजीनियरिंग, अर्थशास्त्र, कंप्यूटर विज्ञान और विभिन्न सामाजिक विज्ञानों में होता है। यह हमारे दैनिक जीवन में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इस तरह की और जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।